Hello everyone, welcome to yes academy. I hope आप लोग सब अच्छे होंगे। मध्य प्रदेश युवाओं के लिए सबसे बड़ी खुशखबरी निकल के आ रही है कि आप लोग को जो प्र-, सीमित प्रबंधक की भर्ती है वो फिर से शुरू हो रही है। सबसे बड़ी न्यूज़ है, आप लोग को बता दूं, यह पोस्ट लगभग 5000 पोस्ट पर निकाली जा रही है। कितनी नंबर ऑफ पोस्ट 5000 निकाली जा रही है, जिसमें 1208 पोस्ट आप लोग के मध्य प्रदेश भर्ती से लिखित होगी, जो ओपन रहने वाली है। ऐसे न्यूज़ निकल के आ रही है कि जो 1208 पोस्ट होगी वो ओपन रहने वाली है। आप लोग को बता दूं, यह भर्ती कैसे होगी, किस तरह होगी, इसका पेपर लिया जाएगा कि डायरेक्ट ओपन भर्ती होने वाली है, या किस किस पोस्ट के लिए भर्ती होगी। सीमित प्रबंधक और कई बहुत सारी पोस्ट हैं जो मध्य प्रदेश में भर्ती होने वाली है। ये 2000 सन 2000 में इसकी भर्ती हुई थी, इसके बाद कोई भर्ती नहीं हुई सीमित प्रबंधक की। इसके बाद यह पद हटा दिया गया था, फिर से यह पद जोड़ा गया है। तो आप लोग पूरी जानकारी के लिए इस वीडियो को पूरा ध्यान से जरूर देखिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। चैनल पहली बार है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सबसे पहले जान लेते हैं कि यह भोपाल न्यूज में लिखा, भोपाल समाचार का पत्र है, उसमें निकाला गया है। मध्य प्रदेश में संचालित 5700 प्राथमिक कृषि साख सहकारी समितियों में 1208 समिति प्रबंधकों की वैकेंसी ओपन होने वाली है। जल्द ही जॉब नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। आप लोग को बता दूं, यह फिलहाल नोटिफिकेशन जारी नहीं किया गया है, यह जल्द से जल्द नोटिफिकेशन जारी किया जाएगा। इस सरकारी नौकरी की प्रक्रिया में कोई बाधा नहीं आएगी, क्योंकि यह प्रक्रिया प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सहकारिता से विकास की अवधारणा के क्रियान्वयन के लिए की जा रही है। ठीक है, आप लोग को बता दूं। चलिए देख लेते हैं और क्या बोला गया इसमें। मध्य प्रदेश में संचालित 5007 प्राथमिक कृषि साख सहकारी समिति में मात्र सात सौ पंचानवे सीमित प्रबंधकों के पद पर कर्मचारी काम कर रहे हैं। कितने अभी जो फिलहाल में काम कर रहे हैं सीमित प्रबंधक, उसमें सात सौ पंचानवे हैं। समिति बिना प्रबंधक के चल रही है। प्रधानमंत्री की अवधारणा के बाद रिक्त पदों पर भर्ती की प्रक्रिया शुरू की जा रही है। कोई 4212 रिक्त पदों से 3000 पदों पर मध्य प्रदेश सहकारिता विभाग कर्मचारियों को नियुक्ति किया जाएगा, जबकि 1208 रिक्त पद पर डाकू-, डायरेक्ट रिक्रूटमेंट किए जाएंगे। जो 1208 पोस्ट होंगे उसको डायरेक्ट पद यानी ओपन भर्ती की जाएगी। आप लोग को बता दूं। साथ ही साथ आप लोगों को मध्य प्रदेश में प्राथमिक कृषि सहकारी समिति का महत्व क्या है। मध्य प्रदेश में स-, समर्थन मूल्य पर गेहूं, धान या अन्य उपज खरीदी हो या सार्वजनिक वितरण प्रणाली के तहत खाद्यान्न वितरण करना हो या फिर किसानों को रबी खरीफ फसलों के लिए अल्प अवधि ऋण उपलब्ध कराना हो, ये सरकार समिति की समिति पर निर्भर करता है। ये इसका महत्व है सहकारी समिति का। और बता दें, मध्य प्रदेश में प्राथमिक कृषि सहकारी समिति के कितने पद जो है अभी रिक्त पड़े हैं, यानी खाली पड़े हैं।
तो आप लोग को बताओ, समिति के ऊपर काम का बोझ तो बढ़ता जा रहा है, पर न तो सेल्समैन की नियुक्ति हो पा रही है, न ही अन्य पदों पर नियमित अधिकारी पदस्थ हैं। सहायक समिति प्रबंधक को समिति प्रबंधन का प्रभार देकर काम चलाया जा रहा है। वर्ष 2000 में हुई भर्ती हुई थी, इसके बाद से कोई रिक्त पद प्रभार सहायक समिति का प्रबंधन देकर काम चलाया जा रहा है। इन 2000 के बाद कोई भर्ती नहीं हुई है। मध्य प्रदेश सहकारी समिति प्रबंधक भर्ती परीक्षा आयोजन कौन करेगा? <coughs> सॉरी, तो आप लोग को बता दूं, अब विभाग में समिति प्रबंधक की नियुक्ति प्रक्रिया प्रारंभ कर दी है। इसके लिए सेवा नियमों के संशोधन करके समिति प्रबंधक पद पर फिर बनाया गया है। तय किया गया कि 3004 पद, कितने टोटल पोस्ट होंगे? 3000, कितने? 3004 पद जो होने वाले हैं, ये पूर्व से समिति के काम कर रहे कर्मचारियों पर मौका दिया जाएगा। 1208 पद बैंकिंग कर्मचारी चयन संस्था यानी IBPS के माध्यम से भरे जाएंगे। उच्च शिक्षा विभाग सरकारी कर्मचारी भी इस पर निर्भर करेंगे। तो ये पूरी न्यूज़। जैसे जैसे कुछ भी नोटिफिकेशन आता है कि इसमें एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या होगा, इसका पेपर कब लिया जाएगा, कब आप लोग को इसके फॉर्म भरने का अप्लाई डेट होगा या ओपन भर्ती कैसे होगी, जैसे ही नोटिफिकेशन आएगा सबसे पहले आप लोग को इस चैनल पर सबसे पहले बता दिया जाएगा। आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।